डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का KSD Maths Classes में स्वागत है। आज हम इस वीडियो लेक्चर के अंदर Group Theory के बारे में डिस्कस करेंगे। ओके, तो Group Theory के लिए सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो है सेट नोटेशन। क्यों सेट नोटेशन क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि जैसे ही हम Group Theory का कोई भी क्वेश्चन, कोई भी थ्योरम, कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, सबसे पहला काम क्या होता है, उसके अंदर ये लिखा होता है let G is a non void set. ठीक है, non void means not equal to phi. ठीक है, नॉन वॉइड भी कह सकते हैं हम, नॉन एम्प्टी सेट भी बोल सकते हैं। ओके, एक ही बात है कि सेट खाली नहीं होना चाहिए, सेट रिक्त नहीं होना चाहिए। किस टाइप का हो? अरिक्त, उसके अंदर एलिमेंट्स हो। ठीक है, तो जब बात एलिमेंट्स के ऊपर आती है तो फिर अपने को सेट नोटेशन क्लियर होना बहुत ही ज़रूरी है। ओके, क्योंकि बिना सेट नोटेशन के आ, हमें शायद Group Theory या अलजेब्रा जो है मुश्किल लगे, लेकिन अगर हमारे सेट नोटेशन क्लियर हैं, सेट नोटेशन के बारे में हम जानते हैं, ठीक है, तो अलजेब्रा में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, बिकॉज सेट दिया होगा, सेट को हम ऑब्जर्व करेंगे किस टाइप का सेट है, इसके अंदर किस टाइप के एलिमेंट्स हैं। ठीक है, तो इसके लिए बहुत ही ज़रूरी हो जाता है सेट नोटेशन। तो आइए सबसे पहले हम सेट नोटेशन के बारे में बात करें। ठीक है, सेट नोटेशन का मतलब समुच्चय का नोटेशन किस टाइप का होगा। ओके, तो जैसे एन क्या है, set of natural numbers, natural numbers. ठीक है, और set of natural number Hindi के अंदर हम इसको क्या कह सकते हैं, प्राकृत संख्याओं का समुच्चय, प्राकृत संख्याओं का समुच्चय। इसके अंदर किस टाइप के एलिमेंट्स होंगे, one comma two comma three comma four and so on. ठीक है, स्टार्टिंग पता है, लास्ट पता नहीं है, तो इसका मतलब ये किस टाइप का सेट है, इनफाइनाइट सेट। ठीक है, अपरिमित समुच्चय है, इसके एलिमेंट्स को हम काउंट नहीं कर सकते। फिर इसके बाद आता है W, that is set of whole numbers, Set of whole numbers. इसके अंदर किस टाइप के एलिमेंट्स होते हैं? Zero, one, two, three, four and so on. Okay, zero से स्टार्ट होता है और इसका भी जो उधर वाला सिरा है अपने को पता नहीं है कहाँ पे स्टॉपेज होगा, ठीक है, इनफाइनाइट एलिमेंट्स हैं इसके अंदर भी। इसके बाद फिर आता है जेड या आई। इसका मीनिंग क्या होता है? Set of integers, set of integers, ठीक है, पूर्णांकों का समुच्चय। पूर्णांक क्या होते हैं ये? Minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three and so on. Okay, और उसके बाद फिर आता है जेड के बाद Q, set of ratio numbers, set of ratio numbers, ठीक है, परिमेय संख्याओं का समुच्चय, सेट ऑफ रेशियो नंबर, परिमेय संख्याओं का समुच्चय। किस टाइप के एलिमेंट्स होते हैं इसके अंदर? P upon Q, both P and Q are integers but Q is not equal to zero, ठीक है, Q is not equal to zero. Set theory के अंदर थोड़े से परहेज होते हैं, जैसे अपना गला खराब हो तो डॉक्टर क्या कहता है, खट्टा नहीं खाना है, ठीक है, अचार नहीं खाना है। तो इस तरीके से सेट ऑफ रेशियो नंबर जब हम लिखेंगे तो यहाँ पर क्या होगा, कंडीशन लिखी जाएगी साइड के अंदर, where Q is not equal to zero. क्यों? जैसे ही हम अपॉन में जीरो लिखते हैं तो क्या होता है, अनडिफाइन, अपरिभाषित। जैसे वन अपॉन जीरो है, टू अपॉन जीरो है, थ्री अपॉन जीरो है, ठीक है, फाइव अपॉन जीरो है, इट मीन्स इनफाइनाइट, अनडिफाइन, कोई डेफिनेशन नहीं है वन अपॉन जीरो की। तो इसलिए पी अपॉन क्यू कहीं भी लिखा होगा सेट नोटेशन के अंदर, ठीक है, तो हमेशा हम साइड में क्या लिखेंगे, where Q is not equal to zero, but P और क्यू क्या होंगे, integers, both P and Q are integers, ठीक है। तो जैसे ही सेट ऑफ क्यू की बात हो तो हमारे माइंड के अंदर पिक्चर बननी चाहिए, इसके अंदर किस टाइप के एलिमेंट्स होंगे, पी अपॉन क्यू टाइप के, and where P Q is not equal to zero. Okay, इसके बाद फिर आता है सेट आता है Q prime, set of all irrational numbers, अपरिमेय संख्याओं का समुच्चय। और इसके अंदर किस टाइप के एलिमेंट्स होंगे, under root P, pi, e and etcetera.
Okay, and where p, p equal to क्या होगा, 2 3 5 7 एंड सो ऑन। प्राइम नंबर्स, अभाज्य संख्याएँ, ऐसे नंबर्स जिनको डिवाइड या तो खुद नंबर करता है या फिर 1 करता है, ठीक है। प्राइम नंबर्स 2 3 5 7। और, और किस टाइप के एलिमेंट्स होंगे इसके अंदर, पाई या पाई से रिलेशन रखने वाले, ई या ई से रिलेशन रखने वाले, जैसे फॉर एग्जांपल हाइपरबोलिक फंक्शंस, उन सब का रिलेशन किसके साथ होता है, ई के साथ, ठीक है। तो वो सारे नंबर किस कैटेगरी के अंदर आएँगे, set of irrational numbers. Okay, और इसके बाद फिर क्या होता है, R set of real numbers, set of real numbers, इसके अंदर किस टाइप के एलिमेंट्स होते हैं, सेट ऑफ यानी कि all rational numbers and all irrational numbers. आप यहाँ पर ऐसे लिख सकते हो, all rational numbers and all irrational numbers. Okay, सारी परिमेय संख्याएँ और सभी अपरिमेय संख्याएँ, इन दोनों से मिलकर के क्या बनता है, set of real numbers. Okay, और इसके बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे, इनमें क्या रिलेशन है, किस टाइप का रिलेशन है इन सेट्स के अंदर। तो देखिए आप, जैसे सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स हैं, इसके सारे के सारे एलिमेंट्स, इसके सभी एलिमेंट किसके अंदर हैं, सेट ऑफ डब्ल्यू के अंदर। All the elements of N belongs to W, it means N contained in W. और हम इसको क्या लिख सकते हैं, N is a subset of W. Okay, और इसके बाद देखिए आप, और डब्ल्यू के सारे के सारे एलिमेंट किसके अंदर हैं, इंटीजर्स के अंदर। देखो आप 0 1 2 3 4, 0 1 2 3 4 एंड सो ऑन। तो it means W is a subset of Z, W is a subset of Z, या W is a subset of I, I से भी हम इंटीजर्स को लिखते हैं। ओके, और इसी तरीके से आप देखिए नेक्स्ट, क्योंकि जितने भी इंटीजर्स हैं उनके अपॉन में हम 1 लिख सकते हैं।
and one is not equal to zero. तो आपके सामने देखो आप, P comma Q belongs to Z, Q is not equal to zero. तो इस टाइप के जो एलिमेंट्स होंगे वो क्या कहलाएंगे? इरेशनल नंबर्स, परिमेय संख्या। तो इसका मतलब क्या है? Z is a subset of Q, Z contain in Q. फिर इसके बाद हम क्या लिख सकते हैं? जितने भी रेशियो नंबर हैं वो सारे के सारे किसके अंदर है? सेट ऑफ रियल नंबर के अंदर, वास्तविक संख्याओं के अंदर। यानी कि यहाँ तक हमने जितने भी नंबर्स लिखे हैं ये सारे के सारे किस टाइप के नंबर हैं? Real numbers. तो इसका मीनिंग क्या है? Q is a subset of R, that is Q contain in R, अर्थात क्यू आर का उपसमुच्चय है। ओके, और इसके बाद फिर हम लोग पढ़ेंगे set of complex numbers. Okay, C set of complex numbers. ठीक है, हिंदी के अंदर, हिंदी में हम इनको क्या कहेंगे? सम्मिश्र संख्याओं का समुच्चय। और किस टाइप के नंबर होते हैं ये? A plus iota B for all a comma b belongs to R and iota equal to root of minus one. ठीक है, ए प्लस आयोटा बी इस टाइप के कॉम्प्लेक्स नंबर होंगे and where a comma b belongs to R, a और बी रियल होंगे और iota equal to minus root of minus one. Okay, तो अब उसके बाद देखो if b equal to zero, तो ए क्या है? रियल नंबर है। तो इसका मीनिंग क्या है? इसका मीनिंग है set of R is a subset of C. ठीक है, सेट ऑफ रियल नंबर क्या होता है? Always a subset of complex number. हमेशा वास्तविक संख्याओं का समुच्चय क्या होता है? सम्मिश्र संख्याओं का एक उपसमुच्चय होता है। इसलिए हम क्या लिख सकते हैं? R is a subset of C. Okay, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चेन है इन सेट्स के अंदर। ठीक है, अपने याद होनी चाहिए हमेशा। ओके, अब इसके बाद फिर जो सेट नोटेशन आता है वो है capital J, that is set of Gaussian integers, set of Gaussian integers. ठीक है, और इसके अंदर भी क्या होते हैं? Complex numbers, that is m plus iota n but for all m comma n belongs to Z.
ठीक है, यहाँ पर एम और एन क्या होते हैं? Integers and iota root of minus one. तो देखो इन दोनों में क्या रिलेशन होगा जे और सी के अंदर? तो जे के अंदर देखो आप गाड़ी कहाँ पे रुक रही है? जेड के ऊपर, और सी के अंदर हम कहाँ पे पहुँच रहे हैं? आर के ऊपर। तो इसका मतलब क्या है? सी के अंदर ज़्यादा एलिमेंट्स होंगे, जे के अंदर कम एलिमेंट्स होंगे, बिकॉज जे के अंदर जेड आ रहा है, देखिए आप। ठीक है, तो इसलिए इन दोनों सेट्स में क्या रिलेशन होगा? J is a subset of C, J C का सबसेट होता है। ठीक है, जे सी का एक उपसमुच्चय है। ओके, और इस रिलेशन को हम बड़े इजी मेथड से समझ सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एन है हमारे पास one two three and so on, ठीक है, और इसके बाहर क्या होगा? डब्ल्यू, इसके अंदर क्या देगा? ज़ीरो। ओके, और इससे बड़ा सेट हम किसको लिख सकते हैं? Set of integers, that is minus three minus two minus one, ठीक है, इसको हम लिख सकते हैं जेड, बिकॉज ऑलरेडी ज़ीरो है इसके अंदर, one two three and so on है इसके अंदर। ओके, और इसके बाद फिर हम क्या लिख सकते हैं? ठीक है, set of ratio number that is P upon Q, P upon Q, for example one upon two, ठीक है, five upon two and so on, minus three upon two, इस तरीके से पी अपॉन क्यू। और उसके बाद हम लिख सकते हैं सेट ऑफ रियल नंबर्स, क्या आएगा इसके अंदर? Under root P pi E and so on. Okay, यानी कहने का मतलब क्या है? Natural number is a subset of W and W is a subset of Z and Z is a subset of Q and Q is a subset of R. ठीक है, और इसके बाद हम क्या लिख सकते हैं? R is a subset of C, that is A plus iota B. ठीक है, इस तरीके से N is a subset of W is a subset of Z is a subset of Q is a subset of R and is a subset of C. Okay, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशन है अलजेब्रा के हिसाब से, हमारे याद होना चाहिए। ओके, हमें नेक्स्ट कुछ और नोटेशन है यहाँ पर, जैसे जेड प्लस, ठीक है, set of positive integers, set of positive integers, और इसके अंदर किस टाइप के एलिमेंट्स होते हैं, that is one two three four and so on equal to N, ठीक है। सेट ऑफ नेचुरल नंबर या सेट ऑफ पॉजिटिव इंटीजर एक ही चीज़ है, ओके, सेम है, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, okay. Then Z minus set of negative integers, okay, ये धनात्मक पूर्णांकों का समुच्चय है और ये क्या है, ऋणात्मक पूर्णांकों का समुच्चय, सेट ऑफ नेगेटिव इंटीजर्स। तो इसके अंदर किस टाइप के एलिमेंट्स होंगे, minus three, minus two, minus one, okay, इस टाइप का सेट होगा। और उसके बाद Z zero, Z zero means zero को छोड़कर सारे इंटीजर्स, ठीक है, दैट इज बहुत ही simple, zero is not belongs to Z zero, zero इसके अंदर नहीं होता। तो फिर किस टाइप के एलिमेंट्स होंगे इसके अंदर, minus three, minus two, minus one, one, two, three and so on, okay, इस टाइप के एलिमेंट्स होंगे इसके अंदर। और जैसे तीन सेट हम जेड के लिए लिख सकते हैं, ऐसे ही तीन सेट हम किसके लिए लिख सकते हैं, set of ratio number, that is Q plus, Q minus and Q zero, ठीक है। क्या होगा, set of all positive integer, positive ratio number, ठीक है, और ये क्या होगा, set of all negative rational numbers, okay, और ये क्या होगा, जीरो नहीं होगा इसके अंदर, that is zero is not belongs to Q zero, ठीक है। तो इसके अंदर किस टाइप के एलिमेंट्स होंगे क्यू जीरो के अंदर, क्यू जीरो के अंदर होंगे all Q plus and Q minus, ठीक है, that is all positive rational numbers and all negative rational numbers. ठीक है, इन सब का सेट होगा कौन, क्यू जीरो। ठीक है, जीरो इसके अंदर इंक्लूड नहीं होगा, ये ध्यान देना आप, zero is not belongs to Q zero. Okay, और इसी तरीके से हम आर के लिए लिख सकते हैं, that is R plus R minus and R zero. R plus means set of all real numbers और R minus means set of all negative real numbers. ठीक है, एंड आर जीरो मीन्स जीरो नहीं होगा इसके अंदर, बाकी सारे पॉजिटिव रियल नंबर भी होंगे और नेगेटिव रियल नंबर भी होंगे इसके अंदर। ठीक है, जीरो को छोड़कर, एक्सेप्ट जीरो, रिमेनिंग जितने भी रियल नंबर होंगे सारे के सारे इस सेट के अंदर होंगे। ओके, तो प्लीज़ ध्यान रखिए आप, ये हमारे पास Set Notations है। ओके, फिर इसके बाद आइए आप Z N. Okay, Z N, it means one two three up to N, first N natural numbers, set of first n natural numbers, first of, uh, set of first n natural numbers. Okay, Z N. और इसी तरीके से फॉर एग्जांपल जेड टेन लिखना हो तो क्या करोगे आप, one two three four up to ten. ठीक है, टेन एलिमेंट्स का सेट होगा कौन, जेड टेन। ओके, हमें नेक्स्ट सिंबल जो है वो है power set, P A, power set of A. ठीक है, it is called power set of A, A का घात समुच्चय। और इसके अंदर क्या होते हैं, the set of all subsets of set A. ठीक है, the set of all subsets of set A. Okay, तो कहने का मीनिंग क्या होगा, इसके अंदर किस टाइप के एलिमेंट्स होंगे। फॉर एग्जांपल हमारे पास ए है one comma two, okay, then number of sub subsets of A two raise the power two that is four. A के सबसेट कितने लिखे जा सकते हैं, two raise the power two number of elements. अगर ए के अंदर थ्री एलिमेंट हो, two raise the power three that is eight elements, eight subset. यहाँ पर कितने होंगे, फोर सबसेट। कौन कौन से, empty set that is void set जिसके अंदर कोई एलिमेंट नहीं, then single one two and set containing one and two. ठीक है, तो कहने का मतलब क्या होगा, देन पी ए हम कैसे लिख सकते हैं, power set of A that is five one two and one two. ठीक है, एंड वेयर फाइव, फाइव क्या है, एम्प्टी सेट, खाली सेट, अरिक्त समुच्चय, सॉरी रिक्त समुच्चय जिसके अंदर कोई एलिमेंट नहीं है। ओके, तो इस तरीके से प्लीज़ SetNotations को आप याद रखिएगा। ओके, क्योंकि ये हमारे बहुत ही हेल्पफुल हैं अलजेब्रा के अंदर, और SetNotations के बिना हम आगे नहीं बढ़ सकते। तो SetNotations को ध्यान से पढ़िए और सेट की पिक्चर को अपने माइंड के अंदर फिट कीजिए आप। ठीक है, और ऐसा करेंगे तो हंड्रेड परसेंट हमारे अलजेब्रा क्या होगा, बहुत समझ आएगा, ईजी से हम उसको समझेंगे समझेंगे। ओके, तो इसलिए SetNotations बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ओके, तो प्लीज़ आप मेरी इस वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। ओके, और मेरा यूट्यूब चैनल KSD Maths Classes, ठीक है, इसको आप सब्सक्राइब करें। Okay, thank you.